Audio Jungle.
नमस्कार, मेरा नाम डॉक्टर अमोल दीपक केलकर है। मैं एक साइकेट्रिस्ट हूँ, साइकोलॉजिस्ट हूँ, काउंसलर हूँ, डी एडिक्शन स्पेशलिस्ट हूँ। हमारा खुद का हॉस्पिटल है अकोला में, जो महाराष्ट्र इंडिया में है। आज जो psychiatry का टॉपिक मैं लेकर आया हूँ उसका नाम है delusional parasitosis. Delusional parasitosis ये काफ़ी कॉमन बीमारी है और इसमें होता क्या है इसमें होता क्या है कि जो इसमें जो लोग होते हैं जिनको ये बीमारी होती है उनको ऐसा लगता है, एक delusion होता है, एक फीलिंग आती है कि उनके पूरे शरीर पर अलग अलग प्रकार के कीड़े घूम रहे हैं। ये जो बीमारी है ये स्पेशली पचास साठ साल के उम्र के बाद जो स्त्री और पुरुष है उनमें ये पाई जाती है। ये होता क्यों है? इसके बहुत सारे अलग अलग कारण हैं। सबसे इंपॉर्टेंट जो कारण है वो ये है कि इसमें मेंदू में, ब्रेन में कुछ केमिकल्स होते हैं जैसे सीरोटोनिन, डोपामाइन। अगर उसकी संख्या बिगड़ गई तो ये delusional parasitosis parasitosis नाम की बीमारी हो सकती है। और दूसरा जो चीज है वो है न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसी। अलग अलग प्रकार के विटामिन डेफिशिएंसी के कारण भी delusional parasitosis हो सकता है। इसके सिम्टम्स क्या है, क्या क्या है? इसके सिम्टम्स बहुत ही सिंपल है। कोई भी व्यक्ति अगर उसको भास होने लगा कि मेरे शरीर के ऊपर, मेरे बाल के ऊपर, मेरे पेट के ऊपर या पूरे शरीर में अगर कीड़े घूम रहे हैं, वर्म्स घूम रहे हैं, इधर उधर खरोच कर रहे हैं, अंदर जा रहे हैं, अलग अलग प्रकार के कीड़े इधर उधर घूम रहे हैं, तो समझ लेना चाहिए कि ये जो बीमारी है पेशेंट को वो हो गई है। पेशेंट अलग अलग प्रकार के सिम्टम्स बताता है। जैसे पेशेंट बोलता है कि वो कीड़े मुझे काट रहे हैं, वो चींटियां मेरे शरीर के ऊपर अंदर घुस रही है या ऊपर है, वो कीड़े अंदर से पूरा शरीर नोच रहे हैं। और हमने अगर उनको पूछा कि कीड़े हमको बताइए तो वो कीड़े पेशेंट को, डॉक्टर को बता नहीं सकते और बोलते हैं कि वो कीड़े अदृश्य हैं। बार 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 लगातार पेशेंट को समझाने के बावजूद भी पेशेंट ये समझ नहीं पाता कि पेशेंट को भास है, delusion है, हेल्यूसिनेशन है। पेशेंट को ये लगता है कि मैं जो भी बता रहा हूं वो सच है, क्योंकि वो पेशेंट के हिसाब से एक्चुअल रियलिटी है, लेकिन हमको as a doctor, as a relative हमको पता है कि एक्चुअली असलियत में ऐसा कुछ नहीं है। पेशेंट को ये जो बीमारी है इतनी बढ़ जाती है धीरे धीरे कि पेशेंट अपने बाल नोचने लगता है, वो खुजली करने लगता है, पूरा शरीर खुजाते रहता है, स्किन बाहर निकालने लगता है, ओठ के बाहर, ओठ के जो लिप्स है, लिप्स की जो स्किन है वो निकालने लगता है बाहर। ऐसे अलग अलग प्रकार के फिजिकल सिम्टम्स पेशेंट को दिखने लगते हैं। साथ ही में पेशेंट डिप्रेशन में चले जाता है, पेशेंट को एंग्जाइटी होती है, पेशेंट बार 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 वही वही आदतें लगातार करते रहता है। ऐसे अलग अलग प्रकार के सिम्टम्स हमें delusional parasitosis में दिखते हैं।
मैंने जो हाल ही में पेशेंट देखा था, उसमें जो गृहस्थ था, जो पेशेंट था, वो बोल रहा था कि जो कीड़े हैं वो अलग अलग अपना कलर बदलते हैं। वो कीड़े मेरे हाथ पर घूमते हैं, मेरे पैरों पर घूमते हैं, मेरे सिर पर घूमते हैं, मेरे बालों के ऊपर घूमते रहते हैं, और अगर मैं उसे पकड़ने जाऊं तो वो अपना कलर बदलते हैं, अदृश्य हो जाते हैं। लेकिन जब मैंने पूछा कि ये कीड़े करते क्या है, तो उन्होंने कहा कि ये कीड़े मेरे सिर के अंदर का खून पीते हैं, मेरा न्यूट्रिशन पीते हैं और मुझे खरोचते हैं। उसके वजह से मैं कमजोर हो रहा हूं, मेरा सेक्स पावर कम हो गया है, मैं ढीला पड़ चुका हूं और मैं बीमार हो गया हूं। तो ये जो बीमारी है एक्चुअल फिजिकल बीमारी नहीं है, ये बीमारी एक्चुअली मानसिक बीमारी है, साइकोलॉजिकल बीमारी है, मेंटल बीमारी है। इसका ट्रीटमेंट करना बहुत ही जरूरी है। लेकिन रिलेटिव्स को और पेशेंट को ये समझ में नहीं आता कि ये मानसिक या साइकोलॉजिकल बीमारी है। शुरू में ये पेशेंट को लेकर फिजिशियन के पास जाते हैं, एम डी मेडिसिन के पास जाते हैं, एम डी मेडिसिन अलग अलग प्रकार ट्रीटमेंट देते हैं उनको, लेकिन फिर भी ये बीमारी अच्छी होती नहीं है। लेकिन अगर ये psychiatry साइकेट्रिस्ट के पास आए तो हमारे पास ऐसे कुछ दवाइयाँ हैं जो उनके साइकोलॉजी पर, उनके मेंटल इलनेस पर काम करती है। अलग अलग प्रकार के एंटीसाइकोटिक्स और एंटी ऑब्सेसिव ड्रग्स है जो देकर पेशेंट पूरी तरह ठीक हो सकता है। मेरा दावा है कि जब ये ऐसा कोई पेशेंट आता है तो आ, कम से कम तीन से चार दिन में पेशेंट को उसमें इंप्रूवमेंट दिखाई पड़ती है। अगर पेशेंट को दवाई से इंप्रूवमेंट नहीं हुई तो पेशेंट को हम ई सी टी भी दे सकते हैं, यानी इलेक्ट्रोकन्वल्सिव थेरेपी भी दे सकते हैं। साथ में ये ढूंढना और ये समझना बहुत ही ज़रूरी है कि क्योंकि ये न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसी के कारण बीमारी हो सकती है, इसलिए खाने में अच्छे अच्छे विटामिन्स और साथ में न्यूट्रिशनल सप्लीमेंट्स अगर पेशेंट को दिए तो पेशेंट डेफिनेटली इससे, ये बीमारी से उभर सकता है, अच्छा हो सकता है। तो ऐसी ये बीमारी है। अगर आपके रिलेटिव्स को या कहीं भी सोसाइटी में आपको ऐसी बीमारी दिखती है तो ये इस ये पेशेंट को ज़रूर साइकेट्रिस्ट के पास लेके जाइए, हमारे पास लेके आइए, ये पेशेंट डेफिनेटली अच्छा हो सकता है। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो ये वीडियो ज़रूर लाइक करिए, शेयर करिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। मैं जल्द ही वीडियोस लेके आऊँगा आगे के। धन्यवाद।